साथियों नमस्कार, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। तो आज का हमारा टॉपिक है लास्को गुफा, यानी यूरोपीय गुफा या है। तो दोस्तों यह टॉपिक चाहे कोई भी परीक्षा हो, TGT, PGT, DSSB, NVS, कोई भी परीक्षा हो, सभी के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले जिस साथी ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर ले, जिससे हमारा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। साथ ही वीडियो को लाइक करना न भूलें। चलिए दोस्तों डिस्कस करते हैं लास्को गुफा, जो एक यूरोपीय गुफा है, इसके बारे में क्वेश्चन आंसर के माध्यम से देखते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन दिया गया है, समस्त कैंटबरी क्षेत्र में उपलब्ध गुफा चित्रों में श्रेष्ठ है। तो समस्त कैंटबरी क्षेत्र में उपलब्ध गुफा चित्रों में सबसे श्रेष्ठ कौन गुफा है? तो वो है लास्को गुफा। कौन सी गुफा है? लास्को गुफा। चलिए अगला पॉइंट दिया गया है, लास्को गुफा कहाँ स्थित है? तो लास्को गुफा यूरोप के एक देश कहाँ? फ्रांस में, फ्रांस में स्थित है। अगला पॉइंट दिया गया है, लास्को गुफा की खोज किस वर्ष हुई थी? तो यह आप सभी को बताना है लास्को गुफा। तो लास्को गुफा की खोज 1940 ईस्वी में हुई थी। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये दोनों पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षा में पूछे जा चुके हैं। तो हमारे द्वारा वही पॉइंट लिए जाते हैं जो परीक्षा में कई बार पूछे जा चुके हैं या पूछे जाने की संभावना है। चलिए अगला पॉइंट, अगला क्वेश्चन है, लास्को गुफा की खोज किसके द्वारा हुई थी? तो लास्को गुफा में इसमें दो लोगों के द्वारा खोज हुई थी। एक तो कहीं कहीं पर लिखा हुआ है कुछ बच्चों द्वारा खोज की गई, और कहीं पर दिया गया है हेनरी ब्रोइल द्वारा। इसमें जो भी ऑप्शन आपको दिया गया हो उसी को सही करना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, लास्को गुफा बनी। तो लास्को गुफा किसकी बनी है? ये चूना पत्थर की बनी हुई है। चलिए अगला पॉइंट डिस्कस करते हैं। अगला पॉइंट दिया गया है, लास्को गुफा किस के चित्रों के बारे में विस्तृत जानकारी किसने दी है? तो विस्तृत जानकारी किसने दी है? ये हैं फर्नांड विल्स विल्डनस। तो ये हैं फर्नांड विल्डनस, इन्होंने लास्को गुफा के चित्रों के बारे में विस्तृत जानकारी दी है। चलिए अगला अगला पॉइंट है, तैरते हिरणों का प्रमुख चित्र किस गुफा में मिला है या किस गुफा से मिला है तैरते हिरणों का? तो उत्तर है लास्को गुफा से। चलिए अगला पॉइंट है, लास्को गुफा से सबसे अधिक चित्र किसके मिले हैं, यानी किस चीज़ के सबसे ज़्यादा चित्र लास्को गुफा से मिले हैं? तो बैलों के। किसके? बैलों के। Very important. चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, कहाँ के चित्रों को अल्तामीरा गुफा के चित्र से भी प्राचीन माना गया है? तो कहाँ के चित्रों को माना गया है? जो अल्तामीरा के गुफा के चित्रों से भी प्राचीन है। तो इसका उत्तर है लास्को गुफा। लास्को गुफा के चित्रों को अल्तामीरा गुफा के चित्रों से भी प्राचीन माना गया है। अगला पॉइंट है, लास्को गुफा किस पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आती है? तो किस पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आती है? तो लास्को गुफा पेनरीज पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आती है, जो फ्रांस की सीमा पर है। पेनरीज पर्वत श्रृंखला। चलिए अगला क्वेश्चन है, लास्को गुफा का समय काल का है। वेरी इंपॉर्टेंट, क्या समय काल है इसका? तो लास्को गुफा का समय काल है सत्रह हजार से पंद्रह हजार ईसा पूर्व। चलिए अगला अगला पॉइंट है, लास्को गुफा की खोज किस शताब्दी में हुई थी? तो लास्को गुफा की खोज जो हुई है वो बीसवीं शताब्दी में मानी जाती है। तो बीसवीं शताब्दी में लास्को गुफा की खोज हुई। चलिए अगला पॉइंट है, लास्को गुफा को कब सार्वजनिक किया गया? सार्वजनिक यानी सबके लिए, आम जनता के लिए कब सार्वजनिक किया गया? तो 1948 ईस्वी में लास्को गुफा को सार्वजनिक कर दिया गया। अगला क्वेश्चन है, लास्को गुफा की लंबाई कितनी है? तो लास्को गुफा की लंबाई लगभग 20 मीटर बताई जाती है। चलिए वहीं अगर देखें लास्को गुफा की चौड़ाई कितनी है, तो लास्को गुफा की चौड़ाई 9 मीटर मानी जाती है। तो चलिए दोस्तों, आज का हमारा वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। तो पहले बार जो भी विजिट किए हो हमारे चैनल पर सब्सक्राइब अवश्य कर लेना, वीडियो को लाइक करना कतई न भूलना। दोस्तों फिर इसी तरह लेकर वीडियो अगली बार मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।